हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे Adani group की, और ये जो एक Breaking news निकल कर आ रही है कि Adani group की नई कंपनी की हुई एंट्री। जानिए क्या होगा कारोबार, नई जो है कंपनी बनाई है। और अगर आप नए हैं इस चैनल के ऊपर दोस्तों तो सब्सक्राइब जरूर कर ले ऐसी जानकारी के लिए। इसके बाद जो है कुछ Adani group के शेयरों के ऊपर भी हम टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं कि Adani group की कंपनी Adani एनर्जी सॉल्यूशन का कहना है कि उसने एक नई सब्सिडरी का गठन किया है। और जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूं, ये सब्सिडी जो हो, जो होती है, भले ही वो यहाँ पर जो है इसके अंदर ये जो कंसोलिडेशन प्रॉफिट होता है वो इसी सब्सिडरी कंपनी जो है, मतलब कि कंसोलिडेशन प्रॉफिट और लॉस जो होता है इसी सब जो जितने भी सब्सिडरी कंपनीज है उनका और जो है प्रॉफिट और लॉस से मिक्स होता है, तो इससे फ़र्क तो पड़ ही सकता है कहीं ना कहीं। अब आगे देखते हैं कि क्या है ये। तो जिसका नाम क्या है, उनका नाम Adani एनर्जी सॉल्यूशन ग्लोबल होगा। और एक्सचेंज फाइलिंग में कंपनी ने कहा कि Adani एनर्जी सॉल्यूशन लिमिटेड ने एक पूर्ण स्वामित्व वाली subsidiary Adani energy solution global limited का गठन किया है। और कंपनी ने कहा कि इसका उद्देश्य भारत के बाहर ट्रांसमिशन प्रोजेक्ट्स में नए बिजनेस के अवसर तलाशना है। तो ये इनके लिए अच्छा रह सकता है कहीं ना कहीं लॉन्ग टर्म की बात करें तो। जैसे कि हमने बात की, ये जो सब्सिडरी कंपनी होती है वो जो कंसोलिडेशन नेट प्रॉफिट या लॉस जो होता है वो उसके अंदर जो है इसी सब्सिडरी कंपनी जो जितनी भी इनकी होती है उनका प्रॉफिट और लॉस भी जो है इसके अंदर एडजस्ट होता है, तो कहीं ना कहीं उसका फ़र्क पड़ सकता है। आगे देखते हैं, Adani एनर्जी सॉल्यूशन ने जो है जून तिमाही के आठ लिए जो है 823 करोड़ रुपए का घा, के घाटे का जानकारी दी थी, और जबकि मार्च तिमाही में कंपनी को तीन सौ इकसठ करोड़ रुपए का मुनाफा हुआ था। पिछली साल इसी तिमाही में कंपनी को 175 करोड़ रुपए का मुनाफा हुआ था। और हाल ही में कंपनी ने जानकारी दी कि Adani ग्रीन एनर्जी और Adani energy solution utilities for net zero alliance में भी शामिल हो गए हैं। तो utilities for net zero alliance की स्थापना जो है सी ओ पी ट्वेंटी एट में U A E declaration of action को, को अपनाने के साथ की गई थी। शेयर का प्रदर्शन ये यहाँ पर इसको देख सकते हैं, शुक्रवार को यानी कि कल के दिन क्या हुआ कि पाँच परसेंट के आसपास की गिरावट के साथ बंद रहा। इसके ऊपर टेक्निकल चार्ट के ऊपर हम चर्चा करेंगे तो वो वीडियो भी आप जरूर देखिएगा। और पिछले एक साल में अगर देखें तो कंपनी के शेयर में उन्नीस फीसदी के आसपास की तेज़ी देखने को मिली है और शेयर का फिफ्टी टू वीक हाई तेरह सौ अड़तालीस रुपये है, जो कि पिछले दिनों में इसने बनाया था। अब इसके ऊपर जो है हम टेक्निकल चार्ट के ऊपर भी एनालिसिस करके इस वीडियो के बाद, तो वो भी वीडियो आप चाहे तो देख सकते हैं। और आज के वीडियो में इतना ही। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाई, मेरी तरफ से कोई भी बाय सेल के रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.